बिग बॉस के विनर सिधार शुकला तो इस दुनिया को अलविदा कहके चा चुके हैं लेकिन जो नहीं गया है वो है सिधार शुकला की जिंदा दिली उनकी यादे और उनका जिंदकी जीने का स्टाइल सिधार शुकला दोस्तों के लिए हर दम हाजिर रहते थे सिधार शुकला से अगर किसी को कुछ सीखना चाहिए तो जिंदा दिली और दोस्ती निभाना तो वहीं शेहनाज गिल के लिए भी उनका प्यार एकदम सच्छा था बले ही वो मुह से नहीं बोलते हो लेकिन कभी भी उन्हों रे इस पास से इंकार नहीं किया था कि वो शहनाज से प्यार नहीं करते वो उसकी बेहत केर करते थे और बिग बॉस के हाउस में भी वो बोल चुके थे कि हाँ शहनाज में तेरी केर करता हूं और तू मुझसे लड़ती है तो मेरा पूरा मूट खराब हो जाता है सिधार शुकला का भी शैनाजियल के लिए प्यार साफ दोर पर नजर आता था बिग बॉस हाॉस में दोनों के बीच में लडाईयां भी हुई है लेकिन शाम होते होते दोनों एक हो जाया करते थे और ये प्यार कोई फेक नहीं था सिधार शुकला के जाने के बाद शैनाजकिल ने ये बाद साबित भी कर दी है कि वो उनसे कितना प्यार करती थी सिधार्शुकला और शेहनाजकिल के फैंस उन दोनों को साथ में देखना चाते थे और उनको एक टैग भी दिया था सिधनाज का लोग चाते थे सिधनाज साधी करें लेकिन शायद किस्मत को कुछ और ही मंजूर था सिधार्शुकला मात 40 वर्ष की कम उम्र में ही इस दुनिया को अलविदा कहे गए आपको बता दे अंतिम संसकार के दौरान जो एक बीवी के हक जो एक बीवी के फर्ज होते हैं वो सब शेहनाजकिल नहीं निभाए हैं ऐसे में उनको शेहनाज सिधार्शुकला कहा जाए तो यह गलत ना होगा और बता दे शोशल मीडिया पे भी शेहनाज सिधार्शुकला काफी ट्रेंट कर रहा है लोगों में शेहनाज को सिधार्श की वीवी मान लिया है और काफी यह हैश्टेग काफी ट्रेंट कर रहा है शेहनाज सिधार्शुकला सिधार्शुकला के जाने के के बाद से शेहनाज के पूरी तरह तूट गई हैं वह बिल्कुल बेसुद हो चुकी है ऐसे में फैंस भी शेहनाज के लिए दुआ कर रहे हैं कि वह जल्द ही ठीक हो जाएं आपको बता दें जिन फैंसे शेहनाज को सिद्नाज का ताज दिया था अब वही उन्हें शेहनाज से धाशुकला कहकर बुला रही हैं और यह बहुत ज्यादा ट्रेंड कर रहा है